आपने पुत्र का नाम नाराय निकल गया साथ वर्षे बलायव ने पारसद गेट दिया और पारसदों ने जो है उसको बोला वहां पर जाए जब पारसद बेच दिया बहुत बहुत जदा स्ट्रोंग है उनके लिए जो है याजामिल के लिए वर्दान ये साबित हो गया और जो है वो सीधे भवान के वाइकुट दाम चले गए करते हैं कि आप हमेशा कुछ भी आप करते रहे काम करते हैं लेकिन आप मन से जो सिर्फ नाराण को चब करते रहें अप्सुल्टी करेक्ट कहते सागरे बाधाय आपकी कट जाएं और नाराण यह आपना दर्सन देते गी और वाइकुट दाम में ले जाएंगे सबसे बड़ी बार अंत समय में कोई कष्ट नहीं मिलेगा ना तो वाइकुट दाम तो सबसे ही वसी मिलेगा ना उन्हें जो है न ना रखना ना वेतानी नदी का दयार ना तो नर्क का दर है और ना बैतरनी का दर है वह तो सीदे सीदे वाइकुट दाम चलेंगे बगवान नारायन के चर्णों में पहुंच जाएंगे बहुत बढ़िया यह जो आजामिल का ने अपने इतना दुश्ट आजमी था बहुत अजमील का नाम अजामिल का नाम उसके बुरे करम किये है उसके बुरे करम कर देखे लेकिन कहते कि जब नारायन का सामना पड़ता है तो सब आपके पाप कर्म धोल जाते हैं लेकिन माया जो है जकते हैं माया क्योंकि हम करते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता ऐसा कैसे हो तो हमें माया अपनी तरह माया ग्रसत करती है क्योंकि हमें मान करम बचन के वार्यों में भिष्वा भी आप ये बताओ कि आप सुवह से शाम तंक नारायन का ना मिश्रुमद नारायन करते हो वो किसलिए अपने पाप को काटने के लिए तो करते हो ना जो उनका जब करते हो उनका तब करते हो उनका नाम का समरन करते हो ओम नमश्वाय करते हो किस लिए उनमश्वाय करते हैं तो हमारी जो जो मन है तन है जो हमारी सारी जो है वो सब शुद्धी करन होता है शुद्धी करन होता है सफाई होती है और उसी से हमको प्रेर्णा मिलती है सही सही रास्ते इसलिए करते हैं जब भागवान जो है समोत्र के किनारे बैठे गए थे और तो भागवान ने सोचा कि मैं भी पत्थर प्यकूं कि मान में जो आते हैं जिस वक्त पूजा करते हैं कोई ने कोई विचार आता है मन में वो मन को बांद का रखना है ना खूंटे से वो कैसे करना है मन को मन चंचल है मन को कंट्रोल करने के लिए ही आपको एकाग होना पड़ेगा नाम का उसमें कैसे किसी के बताने से नहीं हो तो अपने मन से ही अपने आपको खूंटे से मन हो गया दिमार नहीं तो आप यहां पर बैटे हो जब आपका मन अगर इंद्रिया आपके बस में हो जा तो आपके ऐसे कोंश्चन कोई नहीं आएगा वह सिर्फ भागवत में ही बागवत में होता रहे होता रहे हैं कैसे प्रकुंट लिए जो बताया गया है यह जो वास्मे आपके हैं 18 चक्टर ओपके शिरनत बागवती गीता है यह जो है ग contributions करने के लिए योक बताए हो सब्सक्र चाहर है बहुत बहुत वह प्ना संत्य कंडलि यां उनको अध्यान करें तो तो वह अलगी है तो वह अलगी है